नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप Live Cities देख रहे हैं। देश में हर तरफ कोरोना की तीसरी लहर को लेकर चर्चाएं हो रही हैं। ये कयास लगाए जा रहे हैं कि कोरोना की तीसरी लहर क्या आएगी। फिलहाल कई विशेषज्ञ अपनी बातों को रख रहे हैं, लेकिन बिहार में कोरोना की तीसरी लहर ना आए इसको लेकर क्या तैयारियां की जा रही हैं। देखिए, सरकार ने लक्ष्य रखा था कि 6 माह में 6 करोड़ वयस्कों को टीका लगाया जाएगा। कल तक के जो आंकड़े हैं वो ये बता रहे हैं कि 6 सितंबर तक 4 करोड़ लोगों को बिहार में टीका लगाया जा चुका है और आगे भी तेज़ रफ्तार से कोरोना का जो टीकाकरण अभियान है वो चल रहा है। अगर पिछले 24 घंटे के आंकड़ों को हम देखें तो पिछले 24 घंटे में पूरे बिहार में सिर्फ 8 नए संक्रमित मरीज पाए गए हैं। बिहार में कुल एक्टिव केसेस की संख्या 64 है। बिहार हेल्थ डिपार्टमेंट की ओर से जो ट्वीट आया था वो भी हम आपको दिखा रहे होंगे। 8 ही संक्रमित मरीज पाए गए हैं। बिहार के कई ऐसे ज़िले हैं जहाँ पर अब कोरोना संक्रमित मरीजों के मिलने का आंकड़ा जो है वो शून्य हो चुका है, यानी कि बिल्कुल ही संक्रमित मरीज नहीं मिल रहे हैं। लेकिन फिर भी अभी सचेत रहना है, सतर्क रहना है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार क्या कुछ कर रहे हैं? देखिए, कोरोना की दूसरी लहर के बाद महंगाई बढ़ी है, बेरोजगारी बढ़ी है, इन तमाम मुद्दों पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार क्या कुछ कर रहे हैं, बिहार की क्या तैयारी है कोरोना को तीसरी लहर से बचाने की, जरा सुनिए।
से नहीं आ जाए, सचेत तो रहना ही है। तो हम लोग देखेंगे।
केंद्रीय टीम भी आई हुई है, तो क्या अपेक्षा केंद्र से, क्या केंद्रीय टीम भी आई हुई है आपकी, वो आप उससे क्या अपेक्षा आपकी केंद्र
हैं वो तो आती है, जब कहीं भी फ्लड होता है, इस तरह की स्थिति होती है, तो राज्य सरकार की तरफ से जाता है कि देख लीजिए, ताकि केंद्र सरकार आती है और उनको लगता है कि कुछ मदद करें तो मदद करती है। तो बार बार किया जा रहा है, हम लोग तो अपनी तरफ से कर ही रहे हैं, लेकिन अब वो आ करके देखेंगे और देख करके उनको लगेगा कि हाँ इसमें मदद करनी चाहिए तो मदद करेंगे। ये हर साल रिक्वेस्ट किया जाता है कि आ करके देख लीजिए और कितना ज़्यादा इलाका प्रभावित है। पहले ही से कहा जा रहा है, अभी तो लेट से आए, पहले ही से कहा जा रहा है कि आकर के देख लीजिए, लेकिन अभी तो और जो स्थिति है तो आप जानते हैं कि अभी उतना ज़्यादा खराब स्थिति अभी नहीं आई, लेकिन और साल तो आप जानते ही हैं कि यही सितंबर में ही ज़्यादा सबसे ज़्यादा होता था।
कोई डिमांड किया?
तो अब देखिए आगे क्या होता है,
तो स्पेशल पैकेज का कोई डिमांड सर, स्पेशल पैकेज का दोबारा मतलब डिमांड सेंट्रल गवर्नमेंट से बिहार के लिए?
डिमांड
तो आप आएंगे, विजिट करके देखेंगे। हम लोग तो काम में लगे ही हुए हैं, काम में तो हम लोग लगे हुए हैं ना कि काम में किसी को कोई दिक्कत तो नहीं होने दे रहे, हम लोग हर काम कर रहे हैं। लेकिन जितना काम राज्य सरकार कर रही है और देख लेंगे, उनको लगेगा कि नहीं केंद्र सरकार की तरफ से मदद करनी चाहिए, तो एक सुविधा होगी राज्य को, वरना हम लोग तो पूरे राज्य सरकार की तरफ से सारा काम कर ही रहे हैं।
बाढ़ पीड़ितों के लिए तो 6,000 रुपया आप लोग वहाँ जो दे रहे हैं तो क्या इधर जो दक्षिण बिहार का सूखा प्रभावित है, जो सूखे से प्रभावित, उन लोगों के लिए भी राहत के लिए कोई?
नहीं, अभी सूखे की स्थिति नहीं है, अभी सूखे की स्थिति की रिपोर्ट नहीं आई है। वैसे नियमित तौर पर लोग देखते हैं, कहीं जगह पर तो मतलब नुकसान हुआ है और साउथ बिहार में भी अनेक जगहों पर उसका नुकसान हुआ था, तो उन सब जगहों पर भी तो जो लाभ देना चाहिए उसके लिए डायरेक्शन दिया हुआ है। लेकिन अगर कहीं सूखा की स्थिति आएगी तो उस पर भी नज़र रखी जा रही है, तो जो सूखा से पीड़ित होंगे उनको भी सहायता हम लोग देंगे, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन अभी ऐसी कोई सूचना नहीं आई है। अब आप पूछ रहे हैं तो हम तो निश्चित रूप से आज ही हम पूछेंगे, पूछ लीजिए, ठीक है।
आपने बोला था जैसे पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स में जो स्टेट गवर्नमेंट का जो शेयर है उसको हम लोग कम करने पर।
तो हम लोग कहीं हम लोग भी चाह रहे हैं कोशिश, ऐसा थोड़ी है कि कोई चाहेगा कि बहुत ज़्यादा बढ़े, लेकिन अब बढ़ नहीं रहा उतना, अब बढ़ नहीं रहा है। हमने लोगों को भी कह दिया कि यहाँ भी देखिए कि हम लोग कुछ मदद कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं। ये भी हमने सभी लोगों को, सरकार के जितने हमारे अधिकारी हैं, सब लोगों को कहा कि इसको देख लीजिए, जो भी कर सकते हैं इसमें सहयोग, उसको करने की कोशिश करनी चाहिए। लेकिन आप अच्छी तरह जान रहे हैं ना कि भाई जितना होना चाहिए। अब देखिए, एक बात तो आप देख रहे हैं, हम लोग अपने यहाँ तो किसी के भी जो उनको तनख्वाह मिलती है उसमें किसी प्रकार का बाधा नहीं दे रहे हैं, और जो ज़रूरी चीज़ है उसके लिए आपदा प्रबंधन का काम, ये सब काम तेजी से, और बहुत सारे काम को, विकास के काम को भी हम लोग शुरुआत करा के करने की कोशिश कर रहे हैं। तो हम लोग तो लगे हुए हैं और पूरे देश में लोग लगे हुए हैं, ऐसा थोड़ी कहेंगे खाली हम ही लोग लगे हुए हैं, सब लोग लगे हुए हैं। लेकिन कुछ परिस्थिति को ये मान करके चलना चाहिए कि ऐसी परिस्थिति में कुछ कठिनाई तो है ही, तो सबको इन सब चीज़ों को महसूस करना चाहिए। आप सब लोग ठीक है ना भाई? चलिए।
तो आपने सुना मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने क्या कुछ कहा है। टीकाकरण अभियान चल रहा है बिहार में भी। आपसे भी आग्रह है कि अगर आपने अभी तक टीका नहीं लिया हो तो ज़रूर लें। और हाँ, बेरोज़गारी बढ़ी है, महंगाई बढ़ी है, हर तरफ परिस्थितियाँ अलग उत्पन्न हो गई, क्योंकि कोरोना का जो दूसरा लहर आया उसने बहुत लोगों से बहुत कुछ छीन लिया है, कईयों से रोज़गार छीन लिया है, कईयों से अपने लोग छीन लिए हैं। लेकिन अब कोरोना की तीसरी लहर से पहले बिहार सरकार सचेत है। लोगों से भी अपील की जा रही है कि आप टीका ज़रूर लगाएं और अगर आप बाहर निकल रहे हैं, खुले में घूम रहे हैं, भीड़ में घूम रहे हैं, ऑफिस जा रहे हैं, तो आप मास्क ज़रूर लगाएं। बहरहाल तीसरी लहर से पहले सरकार ने हर तरफ तैयारियां की हैं। एयरपोर्ट हो या रेलवे स्टेशन हो, हर तरफ रैंडमली चेक किया जा रहा है। और नीतीश कुमार ने क्या कुछ कहा है आपने सुना है। बहरहाल आप live cities का बन रहे हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें। धन्यवाद।